दोस्तों जय मसीह, प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं 5 minutes Bible study with pastor DANIELRAJ के इस प्रोग्राम में। दोस्तों बेहद खुशी होती है, आनंदित होता हूं जब कभी भी कोई नया वचन का खुलासा या कोई नया विषय मैं आपके बीच में लाता हूं वीडियो के माध्यम से। आशा करता हूं कि आपको भी ऐसी खुशी होती होगी, दूसरों को आप शेयर करते होंगे, आप जो है प्रभु के राज्य में बढ़ रहे होंगे और वचन से आप एजुकेट हो रहे होंगे। दोस्तों आज का 7 स्लाइड बताने से पहले मैं चाहता हूं कि एक छोटी सी बात आपके बीच में रखना चाहता हूं, बहुत छोटी बात है। आ, कुछ लोग मेरे वीडियोस को उठाकर अपने तरीके से जो उनको ठीक नहीं लगता है उसको जो है, आ, वीडियोस बना रहे हैं। मुझे नहीं पता वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, लेकिन जब ये आप तक पहुंचता है, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, आप उसको कैसे हैंडल करोगे मुझे नहीं मालूम, ये मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। लेकिन जो लोग बना रहे हैं मैं उनको कहना चाहता हूँ कि सर आपको, आपके पास शायद बहुत टाइम है, आपके पास शायद दूसरा कोई काम नहीं होगा इसलिए आप ऐसा कर रहे हैं, लेकिन मुझे आपके किसी भी वीडियो से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं प्रचार करता रहूँगा, वीडियोस बनाता रहूँगा, वचन का खुलासा करता रहूँगा, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जैसे मैं bible को पढ़ता हूँ और जो मुझे कॉन्टेक्स्ट में दिखता है मैं वो करता रहूँगा। क्योंकि यीशु को फ़र्क नहीं पड़ा तो DANIELRAJ को भी कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए ऐसे नेगेटिव टिप्पणी से या नेगेटिव बातों से। सो सर आपको मुबारक हो, आप जो कर रहे करते जाइए, लेकिन मेरे सब्सक्राइबर से मैं कहना चाहूँगा कि सर आप लोग जब देखते हैं तो आप लोग कैसे उनको हैंडल करोगे या डील करोगे ये आपके ऊपर। चलिए आज के 7 स्लाइड्स का पहला स्लाइड्स आपके बीच में दिखाने जा रहा हूँ। वह है कि मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, आइकन बेल प्रेस कर लीजिएगा, फेसबुक को लाइव कर लीजिएगा क्योंकि मैं यहाँ से लाइव आता हूँ, थंब को प्रेस करना भूलना नहीं। साथ ही साथ MASIH MANTGHAN बैठक व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि गलत शिक्षाओं के प्रति ये एक मुहिम है। हम लाखों की तादाद में सेवकों को तैयार करना चाहते हैं, जागृति लाने के लिए, अवेयरनेस लाने के लिए 22वीं पीढ़ी तक मसीहत पहुंच सके, साफ सुथरा बिना मिलावट के, ऐसा हम काम कर रहे हैं ना। उसके लिए आपको करना क्या है, इनमें से किसी भी एक नंबर को कॉल करना है और इनको कहना है कि आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करें। इनको कॉल करने की समय सीमा है सुबह 10 से रात को 9 बजे तक है, आपको करना है। अगर ये कॉल नहीं उठाते एक मैसेज छोड़ दीजिए, ये आपको कॉल बैक करेंगे। मिल्क ड्रिंकिंग क्रिश्चियंस मेरे वीडियोस को ना देखें और अधूरे ज्ञान के सेवक भी मेरे वीडियोस को ना देखें। अगर देखना है तो चुपचाप से देखें जैसे यहाँ पर लिखा है ना। दोस्तों आज के वचन का खुलासा बहुत इंटरेस्टिंग है, आप सीखोगे क्योंकि इसका खुलासा जो वचन का मैं आज कर रहा हूं उसका कनेक्शन पैसे से है, ऑफरिंग से है, टाइथ से है, ऑफरिंग से है, पैसे से है। आप जो भी कहना चाहो उससे है जो पैसे से कनेक्टेड है। वह है दूसरा कुरिन्थियों 9 का 7। जी आप में से कुछ लोग समझ गए होंगे कि, कि वचन क्या है, लेकिन फिर भी मेरा फर्ज है मैं आपको वचन पहले दिखा देता हूं। वचन है कि हर एक जन जैसा मन में ठाने वैसा ही दान करे, ना कुड़-कुड़ के, ना दबाव से, क्योंकि परमेश्वर हर्ष से देने वाले से प्रेम रखता है। ये वचन को आपने खूब पढ़ा होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि डैनियल भाई आप ये क्यों बता रहे हैं ना। मेरी जानकारी जहां तक है और जो कि पुख्ता है, मतलब कंफर्म है, वो जानकारी यह है जो कि मैं भी बहुत घूमता हूं भारत में, मुझे पता चला है कि कई ऐसे सेवक, कई ऐसे चर्चेस हैं जहां मेंबरों के ऊपर, परमेश्वर के लोगों के ऊपर एक प्रकार का पैसे को लेकर दबाव डाला जाता है। मलाकी 3:10 हो या फिर कोई और वचन को उठाकर मैनिपुलेट कर कर <clears throat> अगर आप देते हो तो आपको आशीष आएगी, नहीं देते हो तो आशीष नहीं आएगी। वो चाहे चर्च की बिल्डिंग बनाना हो, कोई मीटिंग करना हो, कन्वेंशन करना हो, या फिर कोई भी कारण से पैसा इकट्ठा करना हो, तो वो जो है कई वचनों का सहारा लेते हैं। लेकिन मैं चाहता हूं कि हमारे भारत में और भारत के बाहर आप लोग जहां से भी मेरे वीडियोस को देखते हैं, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Africa, USA, UK, Italy, London, Arab country और इसराइल, जो हिंदी भाषा समझते हैं, वो सभियों को मैं कहना चाहता हूं कि सर पैसे को लेकर किसी प्रकार के कभी भी दबाव में आकर परमेश्वर को नहीं देना। <clears throat> जी <clears throat> वापस कहता हूं कि पैसे को यानी कि ऑफरिंग को लेकर, वो चाहे ताइथ हो, ऑफरिंग हो, कुछ भी हो, ताइथ का तो खैर मैं वीडियो बना चुका हूं और उसका कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर चुका हूं कि ताइथ का लिमिट कहां तक है और क्यों नहीं देना, क्यों देना है, कहां देना है, कैसे देना है, ये सारी बातें मैं बता चुका हूं, ठीक है ना। लेकिन अगर आपको कोई कहता है, क्योंकि मैनिपुलेट बहुत हो रहा है और हम भारत के लोग और बाहर के लोग, मसीह लोग हैं ना, बहुत भावुक हो जाते हैं। अगर कोई प्रचारक इमोशनल होकर कुछ प्रचार करता है, हम भावुक हो जाते हैं। बह-, बहनें जो है मंगलसूत्र उत-, उतार के दे देती हैं, भाई जो है अंगूठियां उतार कर दे देते हैं, पूरा का पूरा बटुआ खाली कर देते हैं। और आजकल तो नया सिस्टम निकला है कि एटीएम कार्ड का जो स्वाइप मशीन होता है, सेवक लोग स्वाइप मशीन लेकर चर्च में घूम रहे हैं और कह रहे हैं कि स्वाइप करो और आपको जैसा लगता है वैसा दो, और एक प्रकार का जो है दबाव में आकर लोग पैसा देते हैं। लेकिन पौलुस कहता है कि किसी के दबाव में आकर आपको पैसा नहीं देना है, ना कुड़ कुड़ के देना है, ना दबाव से देना। वो देख लीजिए, क्योंकि परमेश्वर हर से देने वालों से प्रेम रखता है। ना दोस्तों, एक ट्रांसलेशन है जिसको कहते हैं द मैसेज bible. <clears throat> आप लोग शायद ये ट्रांसलेशन के बारे में जानते होंगे। ये कहता है, I want each of you to take plenty of time to think it over. मतलब ये कह रहा है, ये ट्रांसलेशन वाला कह रहा है कि जब पैसे की बारी आए तो आप लोग जो है सोचो। कितना सोचो? काफी सोचो। सोचने का मतलब है, प्लेंटी ऑफ टाइम का मतलब है प्रार्थना करो, क्योंकि पैसा आपका नहीं प्रभु का है। <laughs> आपका बिजनेस, आपका पैसा प्रभु का है। आप कहाँ देते हो, कैसे देते हो, प्रभु एक ही हिसाब पूछेगा आपसे। आपने DANIELRAJ को कितना दिया, आपने किसी और को कितना दिया, खैर मेरी बात अलग है।
<clears throat> मैं तो पैसे के पीछे नहीं भागता हूं, लेकिन आपने किसी को किसको कितना दिया, <clears throat> ये सारी चीजें प्रभु आपसे पूछेगा। और जब प्रभु आपसे पूछेगा तब आपके पास में जवाब होना चाहिए। तो पौलुस और द मैसेज ट्रांसलेशन कहता है, I want each of you to take plenty of time to think over it. <clears throat> फिर वो आगे कहता है, and make up your mind, own mind what you will give. मतलब आपको अपने दिमाग को तैयार करना है कि आप क्या दे रहे हैं और कितना दे रहे हैं। That will protect your against sub stories and arm twisting. मतलब ऐसे बहुत सारे लोग जो दबाव से और जिसको आर्म, आर्म ट्विस्टिंग कहते हैं, मतलब हाथ मरोड़ कर देने वाली बात, ये सारी चीजों से जो है, जो कि चलता है मसीह मार्केट में चलता है। फिर लिखता है कि God loves it when the giver delights in the giving, मतलब जो देने वाला आनंदित होता है जो उसने दिया। तो ये जो ट्रांसलेशन है आपके बीच में मैं इसलिए रख रहा हूं क्योंकि आपको देने से पहले सोचना है, प्लेंटी ऑफ टाइम लेना है, आप क्या दे रहे हैं, कितना दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं और वो पैसा लेकर क्या कर रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग पैसे का इस्तेमाल ठीक से नहीं कर रहे हैं। ना दोस्तों, मैं चाहता हूं कि आप ये बात को समझें, ये वचन को, ये वाला वचन को जो कि हिंदी में है आपके बीच में मैं फिर से दिखा रहा हूं, जो कि बहुत ज़रूरी है, और मैं चाहता हूं कि आप इस बात को समझें कि आपका पैसा कहां जा रहा है, आपका पैसा कहां जा रहा है। और परमेश्वर चाहता है कि आपका पैसा जो आप दे रहे हैं वो परमेश्वर चाहता है जी, वो परमेश्वर चाहता है कि आपका पैसा सही जगह पे जाए। ये वीडियो और इस वचन का खुलासा second Corinthians chapter two second Corinthians chapter nine and verse seven, ये आपके बीच में मेरा रखना फर्ज था जो कि मैंने आपके बीच में रखा है। ना दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि ये वाला, ये वाला आप इसको याद रखेंगे। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइबर्स सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइबर नहीं बने हैं, क्योंकि ना तो सब्सक्राइब के पैसे लगते हैं और ना ही मैं DANIELRAJ Youtube Channel से किसी प्रकार का पैसे कमाता, मैं मुफ्त में करता हूं। चलिए दोस्तों, अगले वीडियो के साथ में फिर मुलाकात होगी। प्रभु आपको आशीष दे। जय मसीह।